Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin Fashion Designer. तो गाइज आपको आज की वीडियो में सिखाऊंगा मैं एक बहुत ही शानदार शरारा। इस शरारा को कैसे बनाया जाता है, कितना कपड़ा लगता है, सारा का सारा ट्यूटोरियल आपको आज की वीडियो में सीखने को मिलेगा। और फ्रेंड्स साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि अगर आप घर बैठ के हमसे सिलाई सीखना चाहते हो, ऑनलाइन सीखना चाहते हो या फिर ऑफलाइन भी सीखना चाहते हो, तो स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे। इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स हमसे ले सकते हो, या फिर आप हमारी ऐप जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा उस ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हो। ऐप का नाम है Robin Fashion Designer. तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ एक लुक जो आपको आज की वीडियो में सीखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये शरारा हमने बनाया है जो कि आपको आज की वीडियो में सीखने को मिलेगा। डिपेंड करता है इसकी जो कुर्ती की लेंथ है आपने कितनी रखनी है, क्योंकि सारा का सारा जो इसमें जो खेल होता है ना इस शरारा को बनाने में इस मार्जिन का होता है, यानी कि ये जो दूरी है कितनी रखनी है। कुर्ती की लेंथ आप अपनी सुविधा के अनुसार शॉर्ट या फिर लॉन्ग भी रख सकते हो। तो ये पूरा का पूरा जो इसका जो लुक है आपको कैसा लग रहा है ये भी हमें बताएं। अब शुरू कर लेते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं इस शरारा को कैसे बनाया जाता है। तो शरारा का मेज़रमेंट लेने के लिए सबसे पहले आपने इंच टेप को पकड़ा देना है अपने कस्टमर को, उनसे पूछना भी कहाँ पर आप बांधते हो, जहाँ पर भी वो इस इंच टेप को लगाएंगे आपको लेंथ कुछ प्रकार से लेना है। देखिए बिल्कुल फ्लोर लेंथ लेनी है, बिल्कुल फ्लोर फ्लोर लेंथ का मतलब ये देखिए जो ज़मीन को टच करती हुई, तो कितनी आ रही है लेंथ इनकी, थर्टी एट, अड़तीस इंच लंबाई आ रही है। इसके बाद जो दूसरा आपको मेजरमेंट लेना वो लेना है कमर का। कहाँ पर बांधोगे आप, यहाँ पर बिल्कुल फिक्स कमर का नाप लेना है आपको, बिल्कुल लूज नाप नहीं लेना। कमर इनकी आ रही है तीस इंच। इसके बाद एक नाप लेना है आपको हिप साइज़ का, बिल्कुल राउंड राउंड में आपको हिप साइज़ का नाप लेना है, जैसे हम सूट का नाप लेते हैं। वो इनका कितना आ रहा है, वो आ रहा है थर्टी सिक्स। इसके बाद आपको एक मेजरमेंट लेना है, वो लेना है थाइस का, और बिल्कुल फिक्स मेजरमेंट लेना है। जैसे कि इनकी थाइस का मेजरमेंट ट्वेंटी थ्री है, इसमें आपको लूजिंग देनी है कम से कम दो इंच की। तो पहले बिल्कुल फिक्स आपको मेजरमेंट लेना है, उसके बाद दो इंच इसको लूज़ कर लेना है। तो ये कितना आ रहा है इनका, ट्वेंटी फाइव। इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट मेजरमेंट है वो क्या है, इंच टेप को आपको लगाए। आपको ये सबसे इंपॉर्टेंट मेजरमेंट मैं जो बता रहा हूँ वो होता है कि आपको जो शरारा में जो गैदर्स हैं वो कितनी दूरी से रखनी है। वैसे आमतौर पे तो देखिए जो शरारा की जो लेंथ अड़तीस होती है, अड़तीस का हाफ होता है उन्नीस, और ये हाफ हो गया, तो इसके ऊपर दो इंच की दूरी से हम जो है इसमें गैदर्स लगाते हैं। लेकिन अपने भी चॉइस होती है, किसी को शरारा की जो लेंथ है ना ये वाली गैदर्स वाली ज़्यादा चाहिए हो तो इसे आप तेरह, चौदह, पंद्रह, वो आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है। तो फिलहाल जो इनका मैं शरारा बनाने जा रहा हूँ उसमें जो ये मैंने जो डिस्टेंस रखना है वो डिस्टेंस रखूँगा मैं इनका चौदह इंच, ठीक है। तो ये आप देखें यहाँ से लेकर यहाँ तक चौदह इंच की दूरी के बाद इनकी जो मैं गैदर्स है वो स्टार्ट करूँगा। तो इस शरारा को बनाने के लिए मैंने टोटल चार मीटर कपड़ा ले रखा है, एक, दो, तीन और चार। सबसे पहले आपको क्या करना है, आप देख सकते हो कि इस कपड़े में ना बहुत ज़्यादा खिंचाव आ रहा है। ये देखिए जो किनारी वाले हिस्से हैं ना, ये ये बहुत ज़्यादा कपड़े को खींच रहे हैं, इस वजह से कपड़े में काफ़ी सलवटें भी हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको इस किनारे को काटना है। ये देखिए यहाँ से दोनों ही साइड से पहले मैं किनारे को काटूंगा।
काटने के बाद इसकी कपड़े की मैं प्रेस करूँगा और प्रेस करने के बाद मैं आपको बताऊँगा कैसे आपको कटिंग करनी है शरारा की। तो सबसे पहले क्या करना है, कपड़े को मैंने प्रेस कर लिया। ये टोटल मैंने जो कपड़ा लिया है ये हमारा मेन फैब्रिक है, जो है मेरे पास टोटल चार मीटर। तो पहले हम कटिंग करेंगे इसके अस्तर पर। अस्तर का जो कपड़ा लिया है वो मैंने चार मीटर नहीं लिया, ये कपड़ा मैंने कम ही लिया, ये लगभग सवा दो मीटर कपड़ा है। अब आपको कटिंग कैसे करनी है, कटिंग आपको करनी है बिल्कुल पैंट स्टाइल में। तो जब मैंने मेजरमेंट लिया था तो मैंने आपको क्लियर कर दिया था कि जो दूरी रखनी थी जहाँ से हमने गैदर स्टार्ट करनी है, और दूरी टोटल कितनी थी, वो थी चौदह इंच। तो पैंट स्टाइल में जब हम कटिंग करेंगे तो क्या करना है, चौदह इंच जो टोटल दूरी रखनी है तो चौदह की जगह आपको पंद्रह इंच पर निशान लगाना है। ये देखिए, ये पंद्रह इंच पर आपको निशान लगाना है। कपड़े को देखिए, अस्तर वाले कपड़े को मैंने ऐसे बिछा रखा डबल में। तो पहले इसके मैं फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग करूंगा, उसके बाद बैक वाले पार्ट की कटिंग मैं करूंगा। तो ये जो पंद्रह इंच पे मैंने निशान लगाया है, इसको आपने बिल्कुल सीधा इस प्रकार से खींचना है। देखिए, दो भागों में कटिंग होती है, ऊपर का पार्ट अलग कटता है और नीचे का पार्ट इसका अलग कटेगा। तो पंद्रह इंच टोटल में ये मैंने निशान लगाया है, ये देखिए। अब इसके बाद हम निशान लगाएंगे इसमें कमर का। कमर थी तीस इंच, तो तीस का आधा कितना होता है पंद्रह, और पंद्रह का आधा कितना होता है, पंद्रह का आधा होता है साढ़े सात। ये साढ़े सात पे मैंने निशान इस प्रकार से लगा लिया है। क्योंकि पैंट स्टाइल में कटिंग होगी तो यहाँ से जाहिर सी बात है हमें एक इंच डाउन करना होता है। यहाँ से जो ये सीधी लाइन है, यहाँ से आपको कम से कम एक इंच डाउन करना है इस प्रकार से। इसके बाद अब हम निशान लगाएंगे इसमें क्रोच एरिया यानी आसन का। तो आसन का निशान लगाने के लिए आपको क्या करना है, जो भी हिप साइज होता है, हिप साइज है छत्तीस, तो छत्तीस में पहले आपको चार का भाग देना है, तो संख्या प्राप्त होगी नौ, नौ चौक छत्तीस। जितना भी किसी का क्रोच एरिया होता है उसमें आपको उसका वन फोर्थ करना है और उसमें आपको ढाई इंच ऐड करना है। तो ये देखिए इस जगह से आपको क्या करना है, नौ चौक छत्तीस और ढाई इंच इसमें आपको ऐड करना है इस प्रकार से। तो कुल मिला के आसन कितना हो गया, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये हो गया साढ़े ग्यारह इंच। यहाँ पे आपको सीधी एक लाइन ड्रॉ करनी है। अब जहाँ पर ये लाइन मैंने ड्रॉ करी है, यहीं से आपको थाइज का मेजरमेंट लेना है। थाइज है टोटल पच्चीस, तो पच्चीस का आधा कितना होता है साढ़े बारह। ये साढ़े बारह पे मैंने निशान लगाया, यहाँ से साढ़े बारह और यहाँ से एक इंच कम कर लेते हैं, यहाँ से साढ़े ग्यारह इस प्रकार से। और इस लाइन को आपने इस प्रकार से हल्का सा क्रॉस में ये निशान लगाना है। इसके बाद बात करेंगे गोलाई की। आसन की जो गोलाई वो कैसे देनी है, इस निशान से आपको अंदर के साइड एक निशान लगाना है दो इंच पर, जैसे हम पैंट पे निशान लगाते हैं उसी प्रकार से। उस लाइन को बिल्कुल सीधा लेके जाएं ऐसे, और यहाँ से कर लें गोलाई। तो ये हमारा जो फ्रंट वाला पार्ट है उसकी मैंने मार्किंग कर ली है। अब इसकी मैं कटूं करूँगा ऐसे कटिंग, देखें कैसे। ये हमारा हो गया फ्रंट, मतलब जो फ्रंट वाले दो पार्ट होते हैं ना पैंट के, वो उस वाले पार्ट की मैंने कटिंग कर ली है। अब यहीं से इसको ऐसे कैसे मैं रख लूँगा अब जब हम पैंट की कटिंग करते हैं तो क्या करते हैं, इस जगह से दो इंच बढ़ाते हैं। तो ज़ाहिर सी बात है यहाँ से भी दो इंच बढ़ाएँगे। बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से इसकी हम कटिंग करेंगे। ये देखिए, ये दो इंच मैंने यहाँ से बढ़ा लिया। दो इंच आपको यहाँ से बढ़ाना है ऊपर की साइड, क्योंकि जो आसन जो होता है ना, बिल्कुल प्रोफेशनल तरीका यही है कि पीछे वाले पार्ट को हमेशा आपको दो इंच बढ़ाकर ऊपर की तरफ चढ़ाना होता है। तो देखिए दो इंच इधर से बढ़ा लिया मैंने। अब सेम इसी प्रकार से दो इंच आपको इधर से इसको बढ़ाना है और ये जो निशान है इसको जाके मिलाना है इस वाले निशान से, इस प्रकार से, और यहाँ से करनी है गोलाई। तो इस तरीके से देखिए, इधर से कुछ नहीं करना, इधर से बिल्कुल बराबर रखना है आपको। तो ये हमारे फ्रंट और बैक दोनों ही पार्ट की कटिंग हो चुकी है। अब इसके बाद ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा आपको दिख रहा है ना, ये वाला, पहले इसको सबसे पहले काट के सीधा करेंगे हम। सीधा मैंने कर लिया है, आप देख सकते हो ये कपड़ा डबल है। अब डबल को हम इस प्रकार से फोर फोल्ड कर लेंगे। अब इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वो क्या है, देखिए इधर से ही ओपन साइड है, आप देख सकते हो एक दो तीन चार, लेकिन इधर से इसको बंद ही रखना है आपको, इधर से ओपन नहीं रखना, किनारे वाले इससे आपको उस साइड रखना है। और इसको आपने ये देखना है कि ये देखिए जब यहाँ पे सिलाई लगेगी तो आपस में इतना ही सिलाई में चला जाएगा। इसको ऐसे फोल्ड कर लेते हैं और ये देखो टोटल फोल्ड करने के बाद यहाँ पर कितना बन रहा है, ये बन रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ से आपको इस प्रकार से एक निशान लगाना है और बात कर लेते हैं इसकी लंबाई की। तो इसको थोड़ा सा इसके ऊपर चढ़ा लेता हूँ मैं इस प्रकार से, देखिए आधा आधा इंच आपस में जुड़ेगा सिलाई में। लंबाई टोटल हमारी है अड़तीस इंच। तो आपको क्या करना है, यहाँ से देखो अड़तीस इंच कहाँ पर आ रहा है, अड़तीस आ रहा है यहाँ पर। लेकिन जो शरारा होता है, चाहे शरारा हो सूट हो कोई भी हो, उसका जो अस्तर होता है हमेशा दो इंच छोटा करता है। तो अड़तीस के जगह आपको छत्तीस पे निशान लगाना है। ये देखिए नीचे से फुल घेर रखेंगे, इसका जितना भी घेर बन रहा है, और यहाँ से इस प्रकार से ये लाइन ड्रॉ करेंगे। नीचे से ज़्यादा से ज़्यादा इसका घेर जितना भी बनता हो बनाओ और यहाँ से इसकी कर लो कटिंग। तो शरारा के जो अस्तर वाले पार्ट हैं उनकी कटिंग हो चुकी है। ये अस्तर वाला है नीचे वाला पार्ट, ये इसका ऊपर का है। अब आते हैं इसके मेन फैब्रिक पर। तो मेन फैब्रिक पर आपको कटिंग कैसे करनी है, ये देखिए प्रेस इसकी मैंने कर ही ली थी। टोटल चार मीटर कपड़ा है। ये देखिए चार मीटर कपड़ा पूरा मैंने खोल लिया। अब सिर्फ इस साइड से, ये देखिए इस साइड से आपने इस कपड़े को ऐसे रखना है। देखो इसको फोल्ड करेंगे, फोल्ड करने के बाद अब इस पर आपको रखने ये दोनों पार्ट्स, ये देखिए इस प्रकार से दो पार्ट्स यहाँ पर रख दिए मैंने। लेकिन इसको इतना फोल्ड करना है कि पीछे के पार्ट भी इसमें आराम से निकल जाए। तो इसको इस प्रकार से मैंने फोल्ड कर लिया है। अस्तर वाले पार्ट्स मेन फैब्रिक पर रखना है, ये इसके फ्रंट वाले पार्ट हैं और ये है इसके बैक वाले पार्ट्स।
बिल्कुल सेम टू सेम इसको ऐसे रखो, ठीक है? और हर जगह से बिल्कुल बराबर आपको कटिंग करनी है। तो ये देखिए इस प्रकार से ये इसका जो मेन फैब्रिक है आप देख सकते हो, इसकी मैंने कटिंग करी है। दो पार्ट ये हो गए और दो पार्ट ये हो गए। इसी प्रकार से इसका अस्तर है, दो पार्ट ये हो गए और दो पार्ट इसके ये हो गए। ये इसका आगे के पल्ले हो गए, ये इसके पीछे के पल्ले हो गए। इनको ऐसे कैसे लपेट कर आपको रखना है। इसके बाद आपको देखना है कि टोटल जो भी कपड़ा बच रहा है इसमें से आपका कितना ज़्यादा से ज़्यादा घेर बन सकता है। तो इसको पहले इसको मैं करता हूँ डबल। ये देखिए कपड़े को डबल करना है और डबल करने के बाद इसको आपने करना है फोर फोल्ड इस प्रकार से। और फोर फोल्ड करने के बाद इसको आपने इस प्रकार से अच्छी तरह से तय करके सेट करना है। तो कपड़े को फोर फोल्ड मैंने कर लिया है। चौदह इंच इसमें से पहले हम ऊपर निकाल लेते हैं क्योंकि ऊपर का जो पार्ट है हमारा चौदह इंच का है। ये चौदह इंच मैंने इसमें निकाल दिया है, आधा इंच का मार्जिन लेना है। इसके बाद आपकी जो लंबाई है वो कितनी है, अड़तीस इंच। तो अड़तीस इंच पे एक निशान लगाना है यहाँ पर। और उसके बाद नीचे से फोल्ड करने के लिए आप इसमें एक इंच, डेढ़ इंच, दो इंच जितना चाहो आप अपनी चॉइस के अनुसार रख सकते हो। तो नीचे से फोल्ड करने के लिए इसमें मैं रख लेता हूँ फ़िलहाल, क्योंकि कम ही फोल्ड करेंगे, ज़्यादा फोल्ड इसको हमने नहीं करना, क्योंकि नीचे भी इसमें हम एक बारीक लेस लगाएंगे। तो एक इंच एक्स्ट्रा ले लेते हैं, उनतालीस पे मैं निशान लगाता हूँ। ये देखिए यहीं पर आपको करनी है सीधी कटिंग। ये कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा है, ये किसी काम में नहीं आएगा। और इसके बाद इसके दो टुकड़े करेंगे अलग-अलग। तो इस प्रकार से ये जो हमारा मेन फैब्रिक है, इस जिसमें हमने गैदर्स बनानी है, सारे कपड़े में आराम से इस प्रकार से गैदर्स बन जाएंगी। वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा कैसे करना है। तो ये दो कपड़े अलग हो गए। अब इसकी जो सिलाई आपको कैसे करनी है, तो सिलाई के लिए सबसे पहले आपको ये देखिए, जैसे हम अस्तर को अटैच करते हैं उसी प्रकार से अस्तर को आपने अटैच करना है। ये देखिए इन दोनों ही पल्लों को आपने इस प्रकार से रखा, जैसे हम ब्लाउज में अटैच करते हैं ना अस्तर को, उसी प्रकार से इसको इस प्रकार से रखते हुए चारों तरफ से सिलाई लगा लेनी है। तो आगे पीछे के दोनों पार्ट्स में पहले अस्तर को अटैच करके सिलाई लगाते हैं, उसके बाद आगे का प्रोसीजर मैं आपको बताता हूँ। तो अस्तर के जो पार्ट्स थे उनको मैंने आपस में अटैच कर लिया है और साइड से इस सिलाई को मैंने लगा लिया है। अब सिलाई को देखिए ध्यान से मैंने लगाया कैसे, देखिए आप देख सकते हो ये है आगे का पार्ट, ठीक है, और ये इधर से इसको देखो, ये आगे का पार्ट, ये दोनों आगे के हिस्से आगे नज़र आ रहे हैं, पीछे के हिस्से आपको पीछे नज़र आएंगे। इस प्रकार से देखिए दोनों ही लेग से अलग अलग ये पार्ट आपको इस प्रकार से नज़र आएंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको उठाना है इस कपड़े को। ऐसे दो कपड़े हैं हमारे पास जिसमें हमने गैदर्स बनाने हैं। आप ऊपर या नीचे कहीं से भी गैदर्स बना सकते हो। गैदर्स बनाने के लिए आपको करना क्या है, गैदर्स बनाने के लिए देखिए आपको इतनी बारीक बारीक यहाँ पर चुनट लगानी है इस प्रकार से, ठीक है। या तो आप इस प्रकार से बारीक बारीक चुनट लगा सकते हो मशीन पर, या फिर एक तरीका और भी है जो कि बहुत ही आसान है। वो क्या करना है आपको, उसके लिए मैं आपको लेकर चलता हूँ मशीन पर। तो गाइज आपको ना इस प्रकार से बिल्कुल सीधी सिलाई लगानी है। सिलाई लगाते समय आपको ये याद रखना है, सिलाई की जो आपको जो चाल है ना बिल्कुल मोटी कर लेनी है। आपको लगभग पाँच इंच पे सिलाई को लगाना है, देखिए इस प्रकार से।
आप देखें सिलाई मैंने कितनी मोटी करी है। तो बिल्कुल इस तरह से सीधी सिलाई लगानी, बिल्कुल सीधी। एक सिलाई यहाँ पर लगानी है और एक सिलाई आपको उसके बगल में इस प्रकार से लगानी है। तो दोस्तों आप देख सकते हो दो पल्ले हैं, दोनों ही पल्लों पे मैंने इस प्रकार से सिलाई लगाई है। सिलाई लगाते समय आपको इस चीज़ का याद रखना है, एक तो सिलाई आपको मोटी लगानी है और दूसरी बात सिलाई आपकी कहीं टूटनी नहीं चाहिए। अगर सिलाई टूट टूट जाएगी बीच में कहीं पर तो गैदर्स बनाने में दिक्कत आएगी। अब आपको गैदर्स इसमें बनानी कैसे, ये देखिए एक पल्ले को उठा लिया, इस जगह से देखें आपने इस धागे को पकड़ना है, एक को एक इधर से पकड़ लिया और एक धागा आपने इधर से पकड़ना है। ये देखिए दो धागे पकड़ लिए, उन धागों को आपने इस प्रकार से हल्का हल्का खींचना है और आप देखें इस प्रकार से यहाँ पर धीरे धीरे जब धागों को आप खींचोगे तो गैदर्स बननी शुरू हो जाएंगी। दो धागे इधर से पकड़ लिए और सेम इसी प्रकार से दूसरे छोर से भी आपको दो धागे पकड़ने हैं। ऊपर ऊपर के धागे पकड़ लो, नीचे के धागे के पकड़ने की जरूरत नहीं है। ये देखें एक धागा ऊपर का मैंने ये पकड़ लिया और एक धागा ऊपर का मैंने ये वाला पकड़ लिया, ठीक है। अब आप चाहें तो किसी व्यक्ति की हेल्प लेकर भी इसमें गैदर्स आसानी से डाल सकते हो। अब व्यक्ति की हेल्प आपको कैसे लेनी है वो मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए इस छोर से मैंने पकड़ रखा है और उस छोर से मेरे कलीग ने इसको पकड़ रखा है और आपने धीरे धीरे इसको ना इस प्रकार से गैदर्स को खींचना है। देखें, और इसको गैदर्स को आपने इतना कंप्लीट करना है कि जो भी आपका जो साइज़ आ रहा है, जैसे कि आपके सामने जब मैंने कटिंग करी थी तो टोटल हमारा 25 इंच का मैंने लिया था, इसको कंप्लीट आपको 25 इंच के दायरे में कंप्लीट कर लेना है। इस प्रकार से गैदर्स को खींचते हुए देखिए, और बहुत आसानी से जो डबल धागे से जब हम खींचते हैं तो आपकी गैदर्स बन जाती हैं। तो इस, इस प्रकार से सारी की सारी गैदर्स आपको कंप्लीट करनी है। कंप्लीट करने के बाद इसको कैसे सेट करना है वो मैं आपको बताता हूँ काउंटर पर। तो आप देख सकते हो ये जो गैदर्स है कंप्लीट इसके हो चुकी हैं। अब आपको इस पार्ट को उठाना है और यहाँ पर आपने इसको इस प्रकार से रखना है। ये देखिए बिल्कुल पास के पास सेंटर में, और यहाँ से सिलाई की शुरुआत करनी है और कंप्लीट सिलाई को आपने लगा लेना है। सिलाई को मैंने लगा लिया है। सिलाई को लगाने के बाद अब हम इसमें अस्तर लगाएंगे नीचे की साइड। नीचे के साइड अस्तर कैसे लगाना है जो कि बहुत ही आसान है। ये देखिए अस्तर आपको कैसे लगाना है। ये देखिए टोटली जो हमारे पास अस्तर है ना ये वाला, नीचे से इसका घेर बड़ा है और ऊपर से जो बिल्कुल इसके बराबर मैंने इसको कट किया था, यहाँ से बिल्कुल फिनिशिंग के साथ आपको लगाना है, इस प्रकार से रखना है। देखिए जब आप इसमें इस प्रकार से रखकर सिलाई लगाओगे तो ये जो सिलाई आपके अंदर से गुम हो जाएगी और आपका अस्तर भी इस प्रकार से इसमें अटैच हो जाएगा। ये देखिए अब इस सिलाई को लगाना कैसे, ये देखिए यहाँ से इसको पकड़ा और ऐसे कैसे रख के सिलाई लगा लेनी है। तो इस सिलाई को देख सकते हो आप, अंदर से मैंने बिल्कुल गुम लगा लिया है। अब इसको करते हैं सीधा। सीधा करने के बाद शरारा में जब तक आप लेस नहीं लगाओगे शरारा का लुक नहीं आओगा। आप अपनी चॉइस की कोई सी भी लेस लगा सकते हो। मैं इसमें लगा रहा हूँ ये वाली लेस। इस जगह पे आपको लेस लगानी है और लेस लगाना बहुत आसान है। इसको आपने बस इस यहाँ से पकड़ा और ऐसे कैसे इस लेस को इधर लगा दिया और इधर आपने इस लेस को इस प्रकार से लगा लेना है। तो लेस लगाने के बाद अब आपको क्या करना है, अब इसमें जो अंदर वाला जो अस्तर है ना ये वाला, इस अस्तर पर पहले आपको सिलाई लगानी है नीचे। ये देखिए इस जगह पर ना यहाँ से आपको इस पर इस प्रकार से कम से कम फोल्ड करते हुए ना, लगभग आधा इंच के करीब फोल्ड करते हुए आपने सिलाई लगानी है। दोनों ही अस्तर के जो पार्ट्स हैं ना, ये वाला इसमें भी सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद फिर आपको इसमें आगे क्या करना है, जब आप इसमें सिलाई लगा लो तो सिलाई लगाने के बाद आपने इसे इस प्रकार से फोल्ड करना है। ये देखिए, जैसे इसको मैं यहाँ से फोल्ड कर रहा हूँ ना, ये देखिए, और दोनों ही पल्लों को आपने आमने सामने रख लेना है इस प्रकार से। तो पहले सिलाई लगा लेते हैं और सिलाई लगाने के बाद इसमें आपको ये जो साइड से इस सिलाई को कैसे लगाना है वो मैं आपको बताऊँगा। अस्तर में सिलाई लगाने के बाद अब आते हैं इसके ऊपर। यहाँ पर आपको इस सिलाई को कैसे लगाना है, देखिए इसको ऐसे कैसे आपने पकड़ना है, लेस दोनों आपस में मिलनी चाहिए एकदम परफेक्ट, ठीक है। और यहाँ से आपने सिलाई की शुरुआत करनी है इस प्रकार से देखें। और ये जो सिलाई आपको लगानी है केवल यहीं तक लगानी है जहाँ तक ये लेस हमारी लग रही है, देखिए इस प्रकार से, ठीक है। और इसके बाद मशीन को आपने बाहर निकालना है। इतनी सी सिलाई लगानी है बस। उसके बाद फिर क्या करना है, देखिए चारों के चारों जो पल्ले ना, पहले अस्तर वाला है, फिर इसका मेन फैब्रिक है, फिर मेन है, फिर इसका अस्तर है। तो आपको क्या करना है, अस्तर वाले पार्ट दोनों हटा लेने, ऊपर नीचे वाले, ठीक है। सिर्फ बीच बीच का जो पार्ट है ना, ये वाला जो हमारा मेन फैब्रिक है, इसको उठाना है और यहीं से सिलाई की शुरुआत करनी है जहाँ से आपने इस सिलाई को छोड़ा था। देखिए इस सिलाई को यहाँ पर छोड़ा था, तो यहीं से सिलाई की शुरुआत हम कर लेंगे। इस सिलाई को कंटिन्यू मैंने कर लिया है। जो भी ऊपर से धागे हैं, धागे वगैरह सब आपको कट कर लेने हैं। अब इसका जो ये वाला पार्ट है अस्तर का, अब अस्तर वाले पार्ट पे आपको सिलाई कैसे लगानी है, इसको आपने बिल्कुल गुम सिलाई लगानी है। तो इसको आपने डायरेक्ट ऐसे नहीं पकड़ना, इस सिलाई को आपने इस प्रकार से देखिए अस्तर को बाहर की साइड निकालना है ऐसे, और यहाँ से अब आपको इसमें सिलाई लगानी है गुम। गुम सिलाई कैसे लगेगी, ये देखिए अस्तर को ऐसे पकड़ा और सिलाई की शुरुआत आपको यहीं से करनी है। सिलाई मैंने लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद अब इसका जो लुक है आप देख सकते हो, बिल्कुल गुम सिलाई आपको यहाँ से नज़र आएगी। ये देखिए ये सिलाई यहाँ से गुम हो चुकी है। उसको एक बार मैं सीधा करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए इस प्रकार से यहाँ से बिल्कुल बराबर, और यहीं तक केवल आपकी सिलाई रहेगी। उसके बाद सारी की सारी जो अस्तर की जो सिलाई है आपको इस प्रकार से गुम नज़र आएगी। ये देखिए, तो जिस तरीके से ये सिलाई मैंने लगाई है दोनों ही पार्ट में आपको सिलाई लगानी है। ये देखिए ये सिलाई इधर हो गई और अंदर से देखोगे तो अंदर से भी जो सिलाई है आपकी इस प्रकार से आपको गुम नज़र आएगी। एक बार मैं आपको दोबारा उसको उल्टा करके दिखा देता हूँ। ये देखिए अस्तर की जो सिलाई है हमारी यहाँ से ये गुम हो चुकी है।
तो अब इसमें आपको क्या करना है, नीचे का जो काम है ना ये वाला घेरे का, अब नीचे हम घेरे को भी फोल्ड कर लेते हैं। हमने एक इंच एक्स्ट्रा लिया था तो एक इंच इसको हम यहाँ से इस प्रकार से फोल्ड कर लेंगे। और फोल्ड कैसे करना है, अगर इसमें आप सिंपल फोल्ड करना चाहते हो फिर तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर इसमें आप कोई लेस वगैरह लगाना चाहते हो तो वो आपको कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो इसमें आपको क्या करना है, अब नीचे से फोल्ड करने के लिए हमने इसमें एक इंच एक्स्ट्रा लिया था तो एक इंच इसको हम नीचे से इस प्रकार से फोल्ड कर लेंगे और सीधी सिलाई लगा लेंगे। इसके ऊपर आप चाहो तो अपनी चॉइस की कोई लेस लगा सकते हो। फिलहाल इसके ऊपर मैं ये वाली लेस लगाऊंगा, इसको फोल्ड करने के बाद, जो कि बहुत आसान है, केवल एक सिलाई में ही ये लेस लग जाती है। नीचे घेरे पे पूरी लेस लगाने के बाद अब आते हैं इसके ऊपर वाली साइड में। आपको क्या है, दो पट्टियाँ लेनी है, क्योंकि दो पार्ट हैं तो दोनों अलग अलग पट्टियाँ ले लो। पट्टी की चौड़ाई कम से कम ढाई इंच होनी चाहिए, बिल्कुल सीधी पट्टी आपको लेनी है। एक पट्टी को आपने यहाँ पर लगाना है इस प्रकार से, देखें यहाँ से सिलाई की शुरुआत करनी है सीधी, और इस सिलाई को आपने, इस पट्टी को आपने यहाँ तक लेकर जाना है। जो एक्स्ट्रा पट्टी होगी उसको बाद में हम कट कर लेंगे। तो दोनों ही साइड पहले आपको पट्टी लगानी है। पट्टी को लगाने के बाद आगे का प्रोसीजर मैं आपको बताता हूँ। पट्टी मैंने लगा ली है। पट्टी लगाने के बाद अब आपको क्या करना है, आप इस चीज़ का बस आपको ध्यान रखना कि आगे वाला पार्ट कौन सा, आगे वाला पार्ट हमेशा देखिए आपका छोटा रहेगा, यानी कि झुका हुआ रहेगा इस साइड, क्योंकि ये आसन जो होता है आगे से छोटा होता है, पीछे से बढ़ा हुआ होता है। अब आपको क्या करना है, आपने इस प्रकार से देखिए पीछे वाले दोनों पार्ट को उठाना है, यहाँ से सिलाई की शुरुआत करनी है इस प्रकार से बिल्कुल ऊपर से, और यहाँ से देखिए इस प्रकार से आसन से आसन को मिलाते हुए ये देखिए इस प्रकार से इस सिलाई को आपने दूसरी साइड से कंप्लीट करके निकाल लेना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए पट्टी मैंने लगा ली है। पट्टी लगाने के बाद यहाँ पर थोड़ी सी मैंने जगह छोड़ी है दो इंच के करीब, इसके अंदर आपको लगानी है लास्टिक। लास्टिक लगाने का सिंपल फार्मूला, जितनी भी आपकी कमर होती है, कमर में से आपको चार इंच कम लास्टिक लेनी है। कमर है टोटल तीस और लास्टिक मैंने ली है चार इंच कम, टोटल कितनी, ये देखिए छब्बीस इंच। छब्बीस इंच की जो लास्टिक है इसमें आपको इसके अंदर लगानी है। और लास्टिक को कैसे लगाया जाता है, काफ़ी सारी वीडियोज़ मैंने बना रखी हैं। अगर मैं आपको एक ही चीज़ बारीकी से बताता हूँ तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। लास्टिक लगाना बहुत ही आसान है। लास्टिक का लगाने का जो तरीका है उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फिलहाल इसकी लास्टिक लगाने के बाद इसका जो फाइनल लुक कैसा आता है वो मैं आपको दिखाता हूँ।